तो आज की हमारी इस क्लास में हम बात करें के बारे में और आप दुनों आप भी को मैंने रिकॉर्डिंग अलाओ कर दी है आप लोग इसेशन को रिकॉर्ड कर सकते हैं जी तो दीविये प्रगामिंग आज का हमारा चैप्टर है जी तो मैं अट जानते हैं कि वीविये होता क्या है उसके बारे में तो मैं तो में तो वीवी वीवी का full form होता है वीज्वेब बेशिक फोर अप्लिकेशन विज्वेब बेப्सीट फोर अप्लिकेशन अब है जो जानिए कि वीवी जो है विज्वी कinaire नहीं नहीं ए वीवी शिक्स या विवी studi0 नहीं है करें कि यह नया चीत करेंड करते हैं तो ही यूज करते हैं तो वी यूज करते हैं वी जाक्या अप्रिकेशन क्रिए करता आपो आपकी बने बनाई अप्लिकेशन जो होती है उसी का। you have modified करता है मतलब कि उसमें नए फीचर्इब गई कर सकते हैं नह फॉर्मुलेज एड़ कर सकते हैं है दिस्ट के तो नए ये फॉर्मॉलेज और फॉर्मr एड करने के लिए हम यूज करते हैं VVA माईक्रो प्रोग्रामिंग अब इसके बारे में जानते हैं कि से हम क्या-क्या बनाएंगे तीविय प्रोग्रामिंग से हम क्या-क्या चीज़े बना सकते हैं अग्मालिजे कि वीविय एक वीविय एक ए है एक फैक्ट्री है इसका प्रोडक्ट क्या-क्या हो सकता है तो सबसे पहले प्रोडक्ट जो होगा होगा मैक्रोज हम मैक्रोज क्रियेट करते हैं अब मैक्रोज क क्या होता है अब कुछ लोगों के वीतर एक confusion हो दी है कि जो हमारे रिकॉर्ड माक्रो करते हैं अब जो कोडिंग करते हैं उसको वी वी कहते हैं बहुत सारे स्टुडेंट मुझे बोलेंगा सर मुझे मैक्रोज नहीं सिखना है उसके वी वी सिखना है पड़ी चीज क्लियर कर लिजिए कि जो मैक्रोज है तो रिकॉर्ड मैक्रो एक फीचर है जो आपके विहाब पर मैक्रो क्रियेट करता है इसे मैंने रिकॉर्ड मैक्रोज पर क्लिक कर लिया अब मैं मैं को रिकॉर्ड कर लिया कुछ भी कर रहा हूं तो उसकी कोड जनेट हो रही है अब इसकी कोड क्या है कि आपके विहाफ पर प्रोग्रामिंग कर देता है लेकि प्रोग्रामिंग करने के लिए ओभी जो है रिकॉर्डिंग मैक्रो का ही इस्तमाल करता है इसका इस्तमाल करता है यहाद चैयो पर का ही इस्तमाल्थ इस लिए डिनधकार को यूज करके मा क्रीएट करता है주 जो आप माउस और कीबौट ऐक्शनार्यіє जिसे मैंने पर क्लिक किया तो क्लिक करने का कोट जन्नेट कर दिया मैक्रो के अंदर अब कुछ टाइब किया कलर किया सब कर डेनले कर देता है अब यहाँ पर कुश्चन आता है जब भूस शारी प्रोग्रामिंग हो जा लिए दो फिर हम प्रोग्रामिंग सीखे क्यों तो ऐसा इसलिए क्योंकि जो रिकॉर्ड मैक्रो है बहुत ही कम मात्रा में आपको सपोर्ट करते हैं बहुत लिमिटेर ऑप्षिन के अंदर में है यह आपका और अटोमेशन नहीं हो सकता इससे आपका क्या बोलते हैं रिपिटेशन नहीं हो सकता कंडीशन अप्लाई नहीं हो को आप करते हैं कि अब रुपोर्ट बनाने के लिए आप 20 step फॉलो करते हैं 5 कंडीशन लगाते हैं अब फॉला प्सक्षक के आप कर दियt नेक्स टाइम रूं करेंगे तो आप करते हुए जो आप रिपोर्ट बनाते हो से थरह का रिपोर्ट बना देगा तो लुग्ट वो भी कुछ seconds में जिसको आपको बनाने के लिए घंटा दुहंता लगता है एक तरस इसको हम auto pallet कह सकते हैं कि यह आप रिपोर्ट समंध लेजिए आपका फ्लाय है आपका फ्लाइट है और आपको मालेजिए कि अब कहां पर काम हो सकता है तो रिप्रेट जॉब या लेंदी जॉब पर होता है उस पर भी आ रहे हैं बूसा चीज यूज करेंगे और यूज करते हैं हम बनाते हैं जो फंक्शन्स व्यविए से हम फंक्शन्स क्रियेट करते हैं आप बीविए के मदद से वी लुक अप एच जब जैसे फॉर्मलेज कर सकते हैं अब पूस्टन आता है कि हमारे पास तो और लेडी बहुत सारे फॉर्मुलीज इबलेबल है लेकिन क्या होता जो एक्सलिकी फॉर्मुलीज है तो आपके पास कुछ ऐसी कालिमिलेशन हों कि जिसके लिए फॉर्मुला फुल्फिल नहीं होगा या आपके सही तरीके से या लगात्य है तो जिसे आपकी डेटा अगर बीस बार है मालेशन पूझा अट्रीक सबच्चा को देगा बाकि पुझा को नहीं आतरए है रहे है happening कि अ तो आपको चाहिए कि मुझे सारे पूजा के लिए तो आप इसके लिए function के मदद से खुद के लिए एक नया formula त्यार कर लिए ओके यह जे उसके बाद तीसरा होता है यूजर फॉर्प यह क्या होता है यह आपका interface होता है आप user interface create कर सकते हैं जैसे माल लिजिए कि आप इंसर्ट में जाते हैं पीवट लगाते हैं क्लिक करते हैं यह पॉप आपको बनाना है आपको लोगे क्या benefit है तो क्या होता है कि जब आप पीवट टेबल क्रिएट करते हैं तो इसमें कई सारे ओप्शन्स हैं पीवट एक्सलिन डेडा शोर्स दिख रहा है पीवट फॉर्म रही इंस्टेबल लेंशी दिव वरक्षीट सी तो कहने की बत्कर पर जो आप इस तरह का पॉप उप यूज करते हैं उसमें बहुत सारे ओप्शन्स होते हैं तो यूजर को जरूरत ह सकता है वह पर कुए इस पर करका है कि अगर आपको जह है एक रिपोर बनाटी बनानर होती है कि कैसे कैजरिया है कि पहले कौन सा साल का बनाना है। जै sectors में बनाना अगर ऐसको मायक्रों का बनाना जब्र पह पर खीज यहां कि यहां पर क्या होगा कि आगर आपने यहां पर फॉंक्शन इस्तिमाल कर दिया तो एक युजर फॉर्म देदोगे जहां पर चेक बॉक्स और बटन होंगे उस पर च्वाइश करेगा और जाब ओके पर क्लिक करेगा तो जो च्वाइस किया गया है उस हिसाब से रिपोर्ट बन के दियार बहाएंगे तो विवी माइक्ष पर्काइम से हम माईकरो जिसको हम लोग इंट्ट उट्वचअ कर सकते हूं चाहिज। वेल्ज काम हो ज जब कर से करें लिए तो काम करता कि अगर वह काम आपको रिपीटेट है कि हरी दिन करने पता है और अब टो उसके लिए आपको क्या है कि आपको विह स्वेही हग la trilogy besi पर आपको डेटा आता है उसके आप रिपोर्ट बनाते है रिपोर्ट बनाने का तरीका फॉर्मेट डिजाइन सबकुल सेम है बस डेटा इंफ्रमेशन लेकर आपको फिल कर देंगा मैं संचे पाइस लग लोगों को बेजना होता है इस अलगले पोर्ट बनाने सेंगा ख्लिए समद्र है आप जो आपको गिर अलगला टेक अंडेटा डामले Color बनाने के तरीका तो आपका काम अपने आप कर दिया मैक्रों से क्या मंदब मेर भी चलिए है क्या मैं ठीक है मैंने एक अटोमेक्शन कर आया था गजब का अटोमेक्शन था मेरा काम खत्म हो गया था बेसली मुझे जो है दिन पर में एक मुझे मेरे पास दो तरह का डेटा आता था में काम करता था मुझे दो डेटा आता था उस दो डेटा बेसे मुझे तकीव जो है नगा 30 आ 35 टियार करने पड़ते था उसके बाद भी मुझे 2-3 पोर्ट ऐसे मांग दिया जा तो मैंने क्या और किस तरह कि रिपोर्ट बन सकती है किस तरह कर दिया पचास बना कर दिया और अब कर दिया और मैंने क्या किया सिस्टम में कि कर दिया कि मेरा डेटा में आउतलूक ओपन हुआ लिंदर होता है उसमें मैं टार्म याप से सब् euch और में मिल टति कर यह जब मुह इस आईडी से सब्जेक्ट का पर अपना सुसमें तो यह था सर्भीस एड़ी रेट डॉट कॉम हमारी इमेल आईडी थी वहां से डेटा आता था हमें डेली बजे में दो पहर के तीन बजे युए सिप्ट थी तो बाराएक बजे हमनों डुटी पहुंचते थे तीन बजे में डेटा आता था और तीन बजे हमनों अपना काम उस अटाइचमेंट को एक फॉल्डर में सेव कर दो ठीक है और सात में मैंने बुला कि एक फाइल को ओपन कर दो इस फाइल कर रहे थी कि तुम जैसे ही मेरा फाइल ओपन होगा उसके अंदर कोडिंग थी कि जब यह फाइल ओपन हो तो आटोमेटकली इस फॉल्डर से इस उठाए और इस डेटा की उपर रिपोर्ट बनाना शुरू करके एक फोल्डर में सारे रिपोर्ट को रख दें और बाकि सभी को मेल कर दें आउट्लुक के तरह cha cha, । उढाण सारा करिक काम स्भी को बाकि यहीं आट्मेतिक होता था अकि जैसे ही मेरा आउट्लूक ओंग उपन हो जैसे मेले जैसे पॉल्ण सॉत है पांकूर्ट के मैं इस वेंट माइक ब्यान पर दए यहां पर प्रकांवें ओति यह आपर यांन फेर तTu有一 त兩 इस वर्क आट वक्ले वक्लेस इहां पर चला को चक्व मैल हो जाता ही मैं हれं Хотो मेरा मेब आते ही मेरा कंप्यूटर काम पे लगजाता था और पचास रिपोर्ट बनाके फचास जिसके लिए मुझे पूरा साम तक काम करना होता हुआ अब मेरी प्रॉलम आ गई कि अगर मैंने सराची आटोमेट कर दिया और मेरे टीम को पता चल गया तो तीम तो मुझे पर दूसरा काम दे देंगे तो पर दिक्कत होगा है मुझे करना पड़ेगा अब मैं कि कोई काम चोड़ता था नहीं मैं कि मेरा एक आदा थी कि हर काम को वेलकम करता था जैसे मैं आपके हर कोश्चन को वेलकम करता हूं क्योंकि हर काम मेरे लिए कोई नई अपज़टी आती थी लेकिंगे मैं काम अपनी हिसाब से परूंगा तो मैंने का किया आउट गाप कर दिया है है और गैसे जली आप मेल जब भीज़ते हैं उसमें चला जाएगा तो सारे मेल कंपोज करके मेरे आउट बोक्स में चला जाथा था आउट वेक्स में लगा हुआ कि कोन सा मिर तो पहल 네 vêzenा है कि तैम पेजदा था तो बहुत पता चला हैकि इस डिपोर्ट रहा है और हम क्या करा है हम अपने आफिस में गूम रहे हैं और हम देख रहे हैं कि सको फिल वह किसकी फ़्रवाइम क्रिटिकल एक इसको bunny करें आँर स्वोब काम उठा उठा आपके लिए कि सिपम兩 डिए को मेरी साल टक लोगों को पता नी चला है मेरी इसकामी को डेर सलवात है गाहों में छुटूब्टी पे आया अभ मेरी जगह पर जो काम कर रहा तो को पता करता है कर ना है सिक्रिट वो भी चुट्टी पे चला गिया, अब कुछ रिपोर्स जो थी, इंपोर्टन थी, हर दिन भेजनी ही भेजनी है, हमारे बोस नहीं है, बोला, कि सुझीए ते रिपोर्ट कैसे जाएगा, कैसे बनेगा, बता दो, संगा दो इसको फोन पे, हमने बोला, संधाना कुछ नहीं है उसके मेरा कंप्यूटर ओपन कीजिये, आउट्डुक ओपन हो गिया, बेट कीजिये, मेल आएगा, संजोग से उसी समय मेल आ गई, और मेल आते ही, मेरा कंप्यूटर अपने हां काम करना शूरू किया, और मुस्किल से तीन है चार मिनिट मेरा काम कर गया, बोस के मूझ से अब यहां पर कॉश्चन आता है कि मैंने स्टोरी सुना दी, तो क्या हंडर परसन अटोमेशन हो सकता है, देखें, वीवीए में हंडर परसन अटोमेशन का कमेक्मेंट नहीं कर सकते, आपको कुछ नाम अलग करना है, यहां पर हमने लिग दिया, यहां पर सुजीत कुमार, अब चाहते हैं कि सुजीत को अलग कर दे और कुमार को अलग कर दे, तो आपको बताया कि अगर इसके बीच में कोई अगर स्पेस नहीं है, तो क्या होगा, समझभाएगा कि सुजीत कौन सा है, कुमार कौन सा है, वो तो छोड़िए, राम जी राम, आप बताइए इसमें कि ऐसे साउथ के नेम है कि क्या तो यह तो आप्टमेक्शन नहीं हो सकती ना तो करने के मतलब है जिस पर कोई लॉजिक नहीं है जिस पर कोई कंडीशन नहीं है उसको वीविये क्या आप मैनुवल भी करेंगे तो आप दस में से आठ को गलत करेंगे करेंगे तो अब बात होती है कि अब इसमें होती है कि मालीजी का आपका 100% अट्रेमिशन नहीं हो जाए तो आपकी 80% ता टाइम सीब हो गया ना कि कुंटी परसंट रा जी मैनुवल तो कहने मतलब है कि हम वीविय कभी यूज करते हैं जब हमारे पास रिप्टेट जॉब आता है जो मैंने स्टोरी बताई अपनी यह मने कभ ऐसा कभ किये जब मेरे पास सारे रिपोर्ट की फॉर्मेट सेम थे लेकिन अगर आपको ऐसा और हर दिन सेम रहेंगे इसलिए मने कर दिया लेकि मान लिजे कि आप से बोला गया कि यार मुझे मंत बाइज फ्लाने शिटी का डिली का टोटल सेल बता तो अब क्या है कि एप बॉस ने आप से फर्स टाइम मांगा है अब इन फ्यूचर में मांगेगा इसकी गायल्टी न जालो कि कोडिंग itu नहीं आ असान की आपने दौब्य्ट में लिखा आपका काम होगे है को कोकि के लिए हमें उसकी पहले करने ने है कि यह पर दम ना पर töँ थेश करना होता है और राय में अल्य सूट गर पर रीटेस्स करना होता है अप्र अंगल robust का उन्हें घुटी से के लिए जो कि हम पीबट टेबल से मुश्किल से एक मिनट में निगाल सकते हैं उसके लिए घंदे दूवंदी प्रगामिन लिग ना तो बेब कुवी होगी न क्या कमल दीप जी तो हम कहने बतला भी है कि हम वीवी किस्तमाल वहां करते हैं जहां हमारा एडिप्टेट जॉब होता है जो इस काम को हमें ब्रावर करना होता है दूसरा कंडिशन होता है कि आपके पास कोई काम आया और काम आपका एक ही बार का है बट इस तू लेंदी है समझें बहुत ज़्यादा लेंदी है मैंनों करने बैठोंगे तो काफी दिन लग सकता है इसे फूर एक्जामपल मैं आपके समझा जाता हूं इसके मालीजी कि मैंने इंटरेट पे गया मैं इंटरेट पे जाता हूं एक सर्च करता है साइट लिस्ट ए रहा है हमने इसको कॉपी कर लिते है ऐसे मालीजी हजारो साइट का लिस्ट है मुझे पास ऐसे हजारो साइट का लिस्ट है और हमने आज इसको कॉपी बेस किया हूँ अब प्रॉल्म नहीं है कि मुझे इसको अपने किसी अलग सॉफ्ट्रेट पर इस्तमाल करना है अब वो सॉफ्ट्रेट पर मैं ऐसे फेस्बुक नहीं लिख सकता मुझे इसका यूरल चाहिए कि क्या है हुवी.com.co.com क्या है इसको नहीं है तो हमें क्या करना होगा इसको राइट क्लिक करना होगा एडिट है इसको पर यहां से नीचे इसको पर पी करके और फिर यहां पर इसको पेस्ट करना है ठीक है ओके जी क्लियर है आज तो अब इस तो अगवी तो दस है तो पद्दस पंद्रा है तो चलो आपको पांदस में लगे का आप निकाल लोगे बट यहीं आपका का एकाद दो लाग हुआ तो इसको निकालने में आपको लग रहा है कि कई दिन लगे को क्या पूरा दिन तसलीश स्पीडली काम करोगे फिर भी आप मुस्किल्स हजार या बाराजो निकाल लुपाऊगे तो इसके लिए हम क्या करेंगे सिंपल सा जाएंगे प्रोगामिंग में और सिंपल सा एक यहां मुडूल को एड करेंगे और यहां पर हम एक फॉर्मूला या माइक्रो बना रहा हूं कि फॉर्मूला बना दिया एन एजर रेंज कर दिया को इसमें एंटर करेंगे और यहां पर लिख देते हैं कि यू आरेल एक्वल टू एन डॉर्ट हाइपर लिंग लेंक यहां पर वान डॉर्ट है ठीक है अब यहां भी मैं यहां यू आरेल लगाता हूं और नीचे जाए अब कई दिन का काम हमने कुछ सेकेंड्स में कर लिया ना जर्थ ह Lauz ready हमने कके दिर्हंग काम उस स्टकेंड्स में कर लिया ता दिस इद मगतने का जो है यूज है कि हम प्रगार्मिंग करते हैं कभ जब हमारे बाष रिदी काम कर बाद यह विआ हम इसकी कब दिकिया है कि आप तस बॉड्लि Patient Di इसका मतलब है कि अगरा आप आपने कोई माइक्रो वाली फाइल ओपन की तो आपका जो फाइल है को तो दाइक्टि परफॉर्म नहीं करेगा वहां पर एरर शो करेगा समझें कि आपको जब फाइल ओपन करेंगे तो आपको दिखाएगा इवे अनेबल माइक्रो का एक जय को चलिए इसको उच्च कर लेते हैं मतलब कि अनेबल कर देते हैं लेकिन जो फॉस्टाइम और यह पता नहीं मैक्रो कर पादें वी तो कहेंगे यार इसमें तो वायरेस आगया कई बोलेंगे ना सर्व तो आप मान लिजे के आपने 200 लोगों को मेल बेजा है आप में 200 लोगों को मेल बेजा है अद 200 लोगों में से पता चला कि 80 लोग या 100 लोग या 120 लोग जया है तो यह ятी iv उन्हों नहीं जानते हैं गणार हो और सक के भाए अअ अब भून लूग आपको फोन आएगा या अwarेज लगा रहा है यह आपको सुम्शनाना परेगा के भाई इसमें मैंक्रोज इसमें मैंक्रोज है आपको इनेबल मैंक्रोज परिज इस दोनों चीज आपके लिए क्रिटिकल होगा ना लेंदी होगा सरदर्दी होगी ने सर तो मैं अपने स्टुटेंट को सलाह देता हूं कि आप ऐसे फाइलो पे मायक को डालने से बच्चे जिसको पब्लिक ली कई सालोगों में ट्रिबल करना है ऐसे ऐसे फाइलो पे हम ऐसे तरह के फाइलो पर काम करते हैं तो प्रॉलम क्या होगी आपको प्रॉलम हो सकती है आपको फ़र Sarah अनकंफर्टेवल हो सकता है मायको इस्तिमाल करें इसले जब तक बहुत जरूरी ना हो तब तक आप मायकों का स्तमाल काई स्यलोग को अधिज से शाल कई से जाने कंपार ठीक है कि लिए रहे हैं जी समय आए सब्सक्राइब कर सकते हैं अब बात करते हैं कि मैक्रो शुरू करने से पहले हमें किन-किन बातों पर ध्यान देना होगा सबसे पहले तो आपके पास नविगेशन के लिए डेवलपर टैब होना चाहिए अगर डेवलपर टैब नहीं है तो फाइल में जाएए ऑप्शन पर जाएए और कस्टमाइज डिबन में आप डेवलपर का टैब एनेवल करें यह बाई डिफोल डिसेबल होता आपको खुछ स करना पड़ेगा आप डेवलेपर टैब में आपका वीज्व बेसिक होती जिस पी आप लिखते हैं इनको इस्टॉल करने की प्रता है पहले सी इंस्टॉल होता है बस आपको अनेबल करना है कि अल्टेफ ले बिन सौट कर करते हैं आपके यहां मैक्रोड कोड का विंडू इसलिए कि अगर आप अपनेबल इसलिए करका कि मैक्रोड की फॉर्म में कुई वैलेस आसकते हैं इसलिए पी दिख भी रहा है न देज्टॉर कान रॉन तीख रहा है न न नो अग्युमेंदेश कॉर देंज्ट कोड कान रॉन तो जो आपने इसको अनेबल के लिया एक शी कि अपनेजल स्वाय तो अपनेजल करेंगे कि वसको आपके कि अया इसे पता करेंगे कि आप कि यह अन्नोन है और मैक्रोड कंटेंड कर रखा है कि जब आप व्युमेंदेव जिख बड़ देखर है कि इसमें हंडेट परसुन मैक्रों नहीं है समझे हैं जे जरफ लेकिन जो ए-file आपको दिख रहे हैं इसमें इस तरह का यह इस तरह का सरश्फिन मार्ग का एक चीन लगा हुआ है यह फाइल ऐसा है इसमें मैक्रोग होगा लेकि यह भी 100% sure दिंगे मैक्रोग होगा क्योंकि इसका extension है dot x-less m अब x-less m जो है और normal data भी carry करती है और macro भी carry करती है दोनों carry कर सकती है इसमें macro भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है clear है एक जे यहां इसका extension क्या होता dot x-less m m4 micro m लेकि एक तीसरा जो है यह आपका कहां इस तरह का icon इस तरह का icon इस तरह का icon इस तरह का icon होता है यह icon होता है dot x-less a मतलब कि मैं आपको excel add-ins क्या होता है excel add-ins और यह hundred percent sure है कि इसके अंदर macro होगा सिर्फ macro होगा hundred percent समझे आप अगर कुसी ने आपको यह file बेजी dot x-less एक ही file बेजी इसका icon इस तरह का है तो आप उस file को run करने से पहले सोच ले कि कोई unknown person ने बेजा है तो इसमें कुछ harmful code हो सकते हैं तो run करने से पहले आप अपना ध्यान ले आपने अधिक्स पे रहांना में करें है ठीक है सब जी सब्सक्राइब करने से पहले इस चीज के बारे में सुचना होगा इस दूसरा होता है कि जब आप file पे code लिखने से पहले file को save करेंगे यहां क्योंकि default आपका file save होता है .xlx ने तो code लिखने के बाद उसको आप में .xlx कर दिया कर दिया ना तो उसमें क्या होगा उसको code बंद हो जाएगा तो save करते ही आपके micros को delete कर देगा और दुबारा उसको recover नहीं किया जाएगा ऐसे गलती होती है क्या उतनासर हम क्या करते हैं घंटो दो घंटे लगा के एक माइक्रो एक automation करते हैं जब रन हो जाता है हम खुश हो जाते हैं अग खुशी के मारा हम चे भूल जाते हैं कि default file हमारा xlsx है xlsm नहीं है और हम उसको save कर देते हैं बात बर क्या करते हैं बात में क्या करते हैं सर दुबारा बना सर अफसोस करते हैं दो घंटे में बिनत के निके बात रही बनाएंगे पर तुबारा बनाने से पहले तो तुबारा बनाने से पहले तो तुबारा अफसोस करेंगे ना कुछी घंटा दुगंता आपने अपना मायंड कर बाया है ना इसका solution है solution क्या है कि file में आप जाएं option पे जाएं save पे जाएं और यहां आप micro-unable workbook को प्रूस करें तो डिफॉल्ट आपका फाइल जो है तो डिफॉल्ट करते ही माइक्ट अनवल वर्क बुक ही रहेगा ठीक है जर शर्ट जी तो इसका ध्यान आप लोग रखेंगे इस तो तीन जीजे करनी है फॉर्स टाइम करनी सकेंड नहीं करना है राइट कि पर इस प्रछों करने निमि आप प्रवी कोड लखने से पहले आपको उसको एनलाइग स करना सकता को ब कि यह पिस पर amendments करेंगे दैन एकोर। फिर एंगे टेस्ट ही निवन सब्सक्राइब कई तर्थी दैन करेंगे रिटेस्ट है का जब तक है आपका मांच्रोब स्परियों नहीं करत समझने के बाद उसका सीधा साधा एक रूट प्यार करेंगे इसको हम एग्रिदम कहते हैं step कि हाँ मैं पहले मुझे ए करना है फिर इसके बार ए करना है इसके बार ए करना है right then उसके according आप code करेंगे line by line फिर coding को test करेंगे coding को test करने के बाद अगर perform हो गया तो apply किजिए तकि आप उसको ok कर दीजिए otherwise recode, retaste, recode, recode, test, recode, retaste जब तक कि 100% आपका work link पर जाता है error, errors to talk नहीं जाता है example के लिए जैसे माल लिजे मुझे यहाँ पर नहीं roll number और marks लिखने right तो इसका हम इस तर स्टेप त्यार करेंगे के start, select, A1 enter, name select, C1 enter, roll enter, marks अब तोच जाओंगे सर यह क्या करना पड़े इसको क्या लिखना है पता ही है मुझे एवल में सिंपे नहीं लिखना है तो कलिक मतलब है कि हम इसको simple example में बता रहे है अगर माल लिजिए कि रुपेज जी को कोई problem है रुपेज जी को यादे को क्यों कहीं सारोश उसको बना रहे है तो हम इंगे उसका step लिखना होगा ना सर रुपेज जी बताते जाएंगे और हम इस तरह के step create करते जाएंगे और इसी step से हम आगे code करते जिए जाएंगे कि इसका code है होता है इसका code होता है इसका code होता है इसका code होता है दूसरा इसमें step चूड़ी जिसके अगर आपने आपको step सही से ना पता हो आपने का enter name का code पहले डाल दिया और select करने का code बाद में डाल दिया तो दिक्कल जाएगी ना सर क्योंकि पहले select होता है तो तभी तो हम name लिखेंगे क्योंकि जब मुझे एक बन पर नाम चाहिए तो पिले हमें आप करसर रखेंगे तब यहां नाम लिखेंगे ना सर अज़ारा हूं ठीक है तो इस टेप भूलाँ से आपने लिखने से क्या होता है step पता से जाता है कि इसके steps ऐसे हैं और हम पहले इसका root map क्यार कर लेते हैं इसका एक दुसरा feature भी है कि इसमें आकर रिखनके आपने लिख लिया तो आपको पता जिल गाइब कि इसका कोड मुझे नहीं आता है जिसका क kilograms आपको नहीं आप किया करेंगे आप तो इस पे आज जो मेने थिर्ट के लिए पाटे बताई उसको एक बार वीडियो जो को दुवारा से रन करके सोच लिजिए हैं और कल की क्लास लेने से पहले आपको एक दो घंटा टाइम निकालना होगा तो किसके लिए एक आर्टिकल पढ़ने के लिए यह तो में वेबसाइट है एक्सल दैस्ट डैस्ट दो इसका लिंक ले दोगे शिम्पल याद हो जागा से एक्सल डैस्ट डैस्ट डीए डोट इसमें बुलने वाले बात है अब बोलने वाली तो नहीं है याद रही है एक सक डैस्क भी बियासे रिकॉर्डिंग में आई गी होगी आपकी यहां अब अब बतातो यह मेरे अब वेपसाइट नहीं है और मैं किसी और की वेपसाइट पर पमोट भी नहीं कर रहा हूं इसलिए मैं सुरुआत में इसको पढ़ाता मुझे बहुत अच्छा लगाता है जब मैं सीख रहता हूं तो मुझे लगा कि आप लोगों को भी थुरा सा पढ़ना चाहिए आपको भी अच्छा लगेगा इसे बहुत साथ चीज एक लिए इमेज बाइड लिए इमेज दिखर आपको इमेज इसमें क्लीर कर रख तो अच्छा लगेगा आपको पर लिजिए वक्तल हम फिल इसी टाइम में आपके साथ बात्सित करें और इससे आगे के चीजे हम आपको समझाएंगे जे कैसे ओके बाई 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 सब्सक्राइब ओके